हेलो गाइस, मैं हूं अखिलेश आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं ऐसे SATECHNICALRESEARCH YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं गाइस कि अपना निवास प्रमाण पत्र आप अपने फ़ोन से ऑनलाइन कैसे बनाएं। अब आपको किसी भी लोकवाणी केंद्र पे जाने की आवश्यकता नहीं है गाइस। 2024 में नया अपडेट किया गया है। अब हर व्यक्ति अपना निवास प्रमाण पत्र, जात प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र अपने फ़ोन से ऑनलाइन बना सकता है गाइस। तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि अपना निवास प्रमाण पत्र कैसे अप्लाई करना है, किस पोर्टल से अप्लाई, अप्लाई होगा गाइस। तो इस वीडियो में मैं आपको सारा प्रोसेस बताने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें गाइस, जिससे कि आप भी सीख पाएँ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें गाइस। आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
आपको गाइस फ़ोन में या लैपटॉप में या कंप्यूटर में जिससे भी आप अपना निवास भरना चाहें उसमें आपको क्या करना है, कोई भी एक इंटरनेट ब्राउज़र आपको ओपन कर लेना गाइस। जैसे कि मैं क्रोम ओपन कर ले रहा हूँ गाइस। जैसे ही आप क्रोम ओपन कर लेते हैं उसके बाद गाइस आपको सर्च बार में आ जाना है। सर्च बार में आने के बाद आपको टाइप करना है गाइस Edistrict। जैसे ही गाइस आप Edistrict टाइप कर लेते हैं उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब आपको Edistrict होम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही गाइस आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन होता है। अब आपको सबसे पहले गाइस एरो वाले ऑप्शन पे आ जाना है और आपको डेस्कटॉप साइट लगा लेना है गाइस, अगर आप फ़ोन से अप्लाई कर रहे हैं तो। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, उसके बाद आपको सबसे ऊपर आप आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिटीजन लॉगिन ई साथी, आपको इस पर क्लिक कर देना है गाइस। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको अगर अभी तक आप यहाँ से आईडी पासवर्ड नहीं क्रिएट किए गाइस तो नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण पे क्लिक करके अपना आईडी पासवर्ड बना सकते हैं। अगर आईडी पासवर्ड बनाने में आपको प्रॉब्लम होती है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप वीडियो देख के और बना सकते हैं अपना यूज़र आईडी पासवर्ड गाइस। जैसे ही आप अपना यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं उसके बाद आपको दोबारा से पंजीकृत उपयोगकर्ता लॉगिन में आ जाना है और आपको सबसे पहले अपना जो भी आप अपना यूज़र आईडी बनाएंगे वो डाल देना है। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद गाइस आपको जो कैप्चर दिया होता है उस कैप्चर को फिल कर देना है सेम।
जैसे आप कैप्चर फिल कर देते हैं गाइस, उसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है गाइस। अब इस पेज को आपको ऊपर की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना है। जैसे ही आप थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ से आप अपना जात प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, दिव्यांग प्रमाण पत्र, हैसियत प्रमाण पत्र, ये सारे आप बना सकते हैं गाइस जब आप सिटीजन लॉगिन आईडी बना लेते हैं गाइस। तो आज की इस वीडियो में मैं गाइस आपको सिखाने वाला हूँ कि निवास प्रमाण पत्र कैसे फिल किया जाता है, ऑनलाइन किया जाता है। तो मैं सिंपली निवास प्रमाण पत्र वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं गाइस उस पर क्लिक करता हूँ तो ये देख सकते हैं इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा आपके सामने। अब गाइस क्या करना है आपको, यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल कर देना है। जैसे ही आप आधार नंबर फिल कर देते हैं गाइस, उसके बाद आपको एक सिक्योरिटी कोड दिया होगा नीचे, उस सिक्योरिटी कोड को इंटर सिक्योरिटी कोड में फिल कर देना है गाइस। जैसे ही आप सिक्योरिटी कोड फिल कर देते हैं उसके बाद नीचे आप थोड़ा सा देखेंगे तो एक बॉक्स आपको छोटा सा मिलेगा गाइस, जहाँ पे लिखा होगा मैं आधार धारक यू I D I के साथ अपना के वाई सी करके बनाना चाहता हूँ गाइस। उसके बाद जैसे आप उस पर टिक कर देते हैं तो आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है गाइस। जैसे ही आप क्लिक करते हैं गाइस तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है, यानी कि आपने जो आधार नंबर फिल किया उस आधार नंबर में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओ टी पी जाती है, जिसका फुल फॉर्म होता है वन टाइम पासवर्ड। उस ओ टी पी को गाइस आपको इंटर ओ टी पी वाले ऑप्शन में फिल कर देना है। जैसे ही ओ टी पी आप फिल कर देते हैं गाइस, उसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही गाइस आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है, यानी कि आपके आधार कार्ड पे जो आपका नाम होगा, जो स्पेलिंग होगी, वो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे शो हो जाएगा गाइस। अब आपको क्या करना है गाइस, अगर आप किसी महिला का भर रहे हैं यानी कि जो विवाहित है तो आपको पति वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यानी कि उसके पति का नाम डालना है। अगर आप किसी जेंट्स का अप्लाई कर रहे हैं तो आपको पिता चूज कर लेना है गाइस। उसके बाद गाइस आपको अपना फादर्स नेम, पिता का नेम यहाँ पे फिल कर देना है हिंदी में। जैसे ही गाइस आप नाम फिल कर देते हिंदी में, जो भी आपके आधार कार्ड पे होगा गाइस।
उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, माता का नाम फिल कर देना है हिंदी में, यानी कि जो भी डिटेल आपकी फिल होगी वो हिंदी में फिल होगी गाइस। तो आपको हिंदी में फिल कर देना है गाइस अपने माता का नाम। उसके बाद गाइस आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपके आधार के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिक उठा लेगा। उसके बाद गाइस आपको अपना मकान नंबर डाल देना, अगर मकान नंबर नहीं। उसके बाद गाइस आपको अपना मोहल्ला या पोस्ट डाल देना है गाइस। उसके बाद गाइस आपको अपना जनपद चूज कर लेना, जब आपको अपना तहसील चूज कर लेना, जो भी आपका तहसील हो गाइस। उसके बाद आपको अपना थाना चूज कर लेना है। जैसे गाइस आप अपना थाना चूज कर लेते हैं उसके बाद आपको अपना ग्राम चूज कर लेना है, यानी कि आपको अपना ग्राम पंचायत चूज कर लेना है, जो भी आपका ग्राम पंचायत होगा गाइस। जैसे ही गाइस आप अपना ग्राम चूज कर लेते हैं उसके बाद आपको अपना कोई भी एक मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर देना है गाइस, जो भी मोबाइल नंबर आपका चालू हो। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है निवास की अवधि जन्म से, यानी कि आप किसी विवाहित महिला का फॉर्म फिल कर रहे हैं, निवास बना रहे हैं, तो उसमें आपको जन्म से नहीं डालना है। उसमें क्या डालना है, यानी कि जितने साल शादी हुई हुई हो, अगर एड्रेस आप वहाँ का डाल रहे हैं, यानी कि जहाँ पे शादी होके गई है वहाँ का, तो आपको वर्ष भर देना, अन्यथा जन्म से ही रखना है गाइस। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है प्रमाण पत्र बनवाने की आवश्यकता, यानी कि पूछता है आप प्रमाण पत्र क्यों बनवा रहे हैं, क्या आवश्यकता है, तो जिस कारण से भी आप बनवा रहे हो गाइस वो आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि गाइस मुझे सेवा योजना में लगाना है तो मैं अपना सेवा योजन डाल दे रहा हूँ गाइस। उसके बाद गाइस क्या करना है, उसके बाद आपको नीचे आ जाना है और अगर आपका किसी भी राशन कार्ड में आपका आधार कार्ड लिंक है तो आपका राशन कार्ड नंबर ऑटोमेटिक उठा लेगा। उसके बाद आपको गाइस संलग्नक शीर्षक का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आपको अपना जो भी सबसे पहले आपको अपना फ़ोटो चूज कर लेना है, यानी कि फ़ोटो अपलोड कर देना है गाइस। तो फ़ोटो वहाँ से चूज करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा चूज फाइल का, और गाइस जो फ़ोटो की केबी होगी यानी कि साइज होगी वो मैक्सिमम पचास के बी होगी, और जो भी आप आधार कार्ड और स्वप्रमाणित अपलोड करेंगे वो अधिकतम सौ के बी होगी गाइस। तो आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है और अपना फ़ोटो चूज कर लेना है गाइस। जैसे ही फ़ोटो चूज कर लेते हैं उसके बाद आपको अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा गाइस। ये देख सकते हैं नीचे दिखा रहा है हमारा फ़ोटो अपलोड हो चुका है। अब आपको दोबारा से वही संलग्नक शीर्षक पे आना है और उस पर क्लिक करना है और आपको अपना स्वप्रमाणित वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोबारा से आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है और अपना स्वप्रमाणित चूज कर लेना गाइस, यानी कि अपलोड कर देना है।
जैसे ही आप अपना स्वप्रमाणित चूज कर लेते हैं उसके बाद आपको दोबारा से अपलोड पे क्लिक कर देना है गाइस, तो आपका स्वप्रमाणित अपलोड हो जाएगा। उसके बाद दोबारा से आने की संलग्नक शीर्षक पे आपको यहाँ पे अन लगा लेना है। जैसे कि आप अन लगा लेंगे उसके बाद नीचे आपको डाल देना है आधार कार्ड। अगर आप आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं, अगर आप कोई भी नाम संशोधन हेतु डाल रहे हैं तो यहाँ पे आपको अपना मार्कशीट जैसे अपलोड करना है या वोटर आईडी अपलोड करना है तो अन्य करके आप यहाँ पे अपना टाइप कर सकते हैं कि ये ये डॉक्यूमेंट मैं अपलोड कर रहा हूँ। तो गाइस मैं यहाँ पे अपना आधार कार्ड लिख दूँगा। जैसे ही आप अपना आधार कार्ड लिख देते हैं उसके बाद आपको चूज फाइल पे क्लिक कर देना है और चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको अपना आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड कर देना है। और गाइस अगर आपको फ़ोटो की या डॉक्यूमेंट की साइज़ के भी बनाने में प्रॉब्लम आती है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, जहाँ से आप लिंक पे क्लिक करके अपना फ़ोटो की साइज़ और अपने डॉक्यूमेंट की साइज़ के भी बना सकते हैं बहुत ही आसानी से गाइस। जैसे ही ये सारी डिटेल आप फिल कर देते हैं गाइस, उसके बाद आपको दोबारा से एक बार सारी डिटेल चेक कर लेना है, यानी कि नाम वगैरह सारा कुछ चेक कर लेना है सही है या गलत है। अगर कोई भी त्रुटि है तो आपको सही कर सकते हैं अभी। जैसे ही आप सारी डिटेल चेक कर लेते हैं गाइस, उसके बाद आपको दर्ज करे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओपन हो जाता है, यानी कि जो हमारा निवास प्रमाण पत्र वो ऑनलाइन हो गया। अब आपको क्या करना है गाइस, इसकी एक स्क्रीनशॉट ले लेना है या आवेदन संख्या आपको लिख लेना है ताकि आपको स्टेटस चेक करने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए गाइस। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, सेवा शुल्क भुगतान के लिए यहाँ क्लिक करें, यानी कि अब आपको अपना सेवा शुल्क कटाना है तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है गाइस, सेवा शुल्क भुगतान के लिए क्लिक करें। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन होता है। अब आपको गाइस सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके गाइस आपको प्रोसीड विथ पेमेंट, आपको प्रोसीड विथ पेमेंट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाता है गाइस। अब यहाँ से आप net banking, debit card, Q R, U P I, जिससे भी आप पेमेंट करना चाहें वो पेमेंट आप कर सकते हैं गाइस। तो ऐसे ही बहुत ही आसानी से गाइस आप अपना निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन बना सकते हैं। गाइस आप अपना निवास प्रमाण पत्र, आय, जात सारा कुछ अपना ऑनलाइन बना सकते हैं अपने फ़ोन से। अब आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है और जो इसका चार्जेस है वो मात्र पंद्रह रुपये है। तो गाइस उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने, और वीडियो को लाइक करें गाइस। अगर आपको कोई कहीं भी प्रॉब्लम आती है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ से आपको इंस्टाग्राम, फेसबुक आईडी मिल जाएगी, वहाँ से आप अपना क्लिक करके और मैसेज कॉल कर सकते हैं गाइस। अगर कोई भी प्रॉब्लम आपको आती है या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं गाइस, तो मैं आपको उसका सॉल्यूशन बता दूंगा। Thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।